Everyone, welcome to Dr. Meenu's Commerce IQ. Today we are starting a new topic, amalgamation, absorption, reconstruction. Topic थोड़ा सा कंफ्यूजिंग ज़रूर है, मगर ध्यान से पढ़ेंगे, कंटेंट के साथ पढ़ेंगे तो बहुत ही आराम से हो जाएगा। कंफ्यूजिंग का मतलब ये नहीं है कि आएगा नहीं, बहुत ही मुश्किल है, हो जाएगा, लेकिन उसके लिए नोट्स ज़रूर बनाएं, पेन और रजिस्टर को साथ में लेके बैठें, जब भी वीडियो देखें पॉज करके नोट्स बनाते रहें और कॉन्सेप्ट्स को समझते रहें। पूरी प्लेलिस्ट आएगी, इसमें एट टू टेन वीडियोस होंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें नई आगे आने वाले नई वीडियोस के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं Amalgamation, Absorption एंड RECONSTRUCTION. देखो क्यों है Amalgamation, Absorption, RECONSTRUCTION, क्यों पढ़ रहे हैं हम कॉर्पोरेट फाइनेंशियल अकाउंटिंग में? और क्योंकि सबसे पहले बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और अगर हम प्रैक्टिकल भी देखें कि अब आज का जो दौर है वो मर्जर्स, Amalgamation, एक्विजिशन का ही चल रहा है। हर साल इतने सारे मर्जर्स होते हैं, इतनी बड़ी बड़ी कंपनियां कंपनीज एक्वायर करती हैं छोटी कंपनीज को। अभी आप देखेंगे लास्ट में जितने भी स्टार्टअप्स, नए स्टार्टअप्स हुए हैं उनमें भी इतने सारे मर्जर्स, एक्विजिशंस हुए हैं। तो क्योंकि प्रैक्टिकली एक वाइबल टॉपिक है ये हमारा, तो नॉलेज बहुत ज़रूरी है इसमें हमें इन प्रैक्टिकल चीज़ों की भी। अब क्यों होते हैं हमारे जो Amalgamation है या Absorption, RECONSTRUCTION, ये क्यों आता है या कंपनीज क्यों एक दूसरे से अमलगमेट करती हैं? सबसे पहले कंपटीशन। देखो मार्केट में इतना कंपटीशन है और उस कंपटीशन को कॉप अप करने के लिए इतनी सारी एडवर्टीजमेंट कॉस्ट हो जाती हैं, कॉस्ट कट हो जाते हैं। अगर एक कंपनी ने अपनी कॉस्ट घटा दी तो दूसरी कंपनी घटाती है, एक कंपनी ने अपने जो एक्सपेंसेस हैं, जो एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस हैं वो बढ़ा दिए, दूसरी कंपनी को बढ़ाने पड़ते हैं, कॉस्ट इंक्रीज हो जाती है। तो नुकसान किसका होता है? कंपनीज को नुकसान होता है। तो अपने उन नुकसान को बचाने के लिए, अपने आप को प्रॉफिटेबल स्थिति में लाने के लिए कंपनीज क्या करती हैं, कोलैबोरेट कर देती हैं, अमलगमेट कर लेती हैं एक दूसरे के साथ। दूसरी चीज़ मार्केट शेयर। सपोज करो ए के पास एक कंपनी है सिमिलर बिजनेस में, उसके पास 15% मार्केट शेयर है, बी के पास भी 15% मार्केट शेयर है, दोनों एक ही चीज़ बना रही है, सेम चीज़ बना रही है, थोड़ा सा ब्रांड का फ़र्क है। तो अगर ये दोनों मिल जाएं आपस में तो पहली बात तो कंपटीशन कम हो जाएगा, कॉस्ट कम हो जाएगी, प्रॉफिट बढ़ जाएगा। दूसरी बात, दोनों अगर एक कंपनी बना ली इन्होंने तो इनका मार्केट शेयर बढ़ जाएगा। यहाँ इंडिविजुअली 15-15 था, अब इनका मार्केट शेयर 30% हो जाएगा। आगे अब दो कंपनीज हैं, इनके जो मैनेजमेंट हैं दोनों के इफिशिएंट मैनेजमेंट है। अब जो दो दब दो मैनेज इफिशिएंट मैनेजमेंट आपस में मिल जाएंगे तो और ज़्यादा इफिशिएंट हो जाएंगे, ठीक है। तो टेक्निकल नॉलेज लेने के लिए, मैनेजरियल, अच्छी मैनेजरियल कैपेबिलिटीज़ को एक्वायर करने के लिए भी अमलगमेशंस होते हैं।
सबसे बड़ी बात एक और, सिक्योर इकोनॉमीज ऑफ स्केल। हमें पता है कि जब बिजनेस बड़ा होता है तो हमें इकोनॉमीज ऑफ स्केल मिलती है, तो उसके लिए भी एक्विजिशन या AMALGAMATION होते हैं। To acquire the more market share, अभी हमने बात करी मार्केट शेयर को एक्वायर करने के लिए। तो ये रीजंस हैं AMALGAMATION के लिए। और आज के दौर में बहुत ज़्यादा AMALGAMATION हो रही है, इतनी बड़ी बड़ी कंपनीज कर रही है। देखिए वॉलमार्ट ने फ्लिपकार्ट में 77% स्टेक खरीदा है। तो बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं जब कंपनीज अमलगमेट कर रही हैं आपस में। अब ये तीनों टर्म हैं AMALGAMATION, ABSORPTION और RECONSTRUCTION. हैं क्या ये तीनों चीज़ें? थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है दोनों तीनों में, अगर हम अलग से पढ़ते हैं तो। देखिए AMALGAMATION का मतलब है two or more existing company liquidate. Company है ए और बी, अब ये क्या हो रही है, लिक्विडेट हो रही है, बंद हो रही है, and new company is formed. दोनों ने क्या बना ली, सी कंपनी। ये लिक्विडेट हो गई, ये लिक्विडेट हो गई, डिजोल्व हो गई। दो एग्जिस्टिंग कंपनी थी, दोनों डिजोल्व हो गई, ठीक है। इन दोनों के क्या होने हैं, डिसोल्यूशन होने हैं और एक नई कंपनी बननी है, ठीक है। तो this is called AMALGAMATION. अब आते हैं ABSORPTION पे। एग्जिस्टिंग कंपनी है, acquire one or more existing company. एक एग्जिस्टिंग कंपनी ने, अब यहाँ ये हमारा बना, यहाँ थी ए कंपनी थी, इसने क्या किया, बी को एक्वायर कर लिया, क्लियर। अब लेकिन इसमें क्या है, ए की आइडेंटिटी रही। जैसे आजकल होता है बड़ी कंपनी जो है वो छोटी कंपनी को एक्वायर कर लेती है, बड़ी कंपनी कहती है उसका नाम भी है, मार्केट शेयर भी है, तो वो अपने ब्रांड को, अपने नाम को रखती है और बी क्या हो जाती है, लिक्विडेट हो जाती है। तो यहाँ क्या हुआ, सिचुएशन दूसरी थी, यहाँ नई कंपनी बनी है AMALGAMATION में, जबकि ABSORPTION में नई कंपनी नहीं बनी है, एग्जिस्टिंग ने दूसरी कंपनी को एक्वायर कर लिया है और वही कंपनी अपने नाम से बिजनेस कर रही है। अब आते हैं RECONSTRUCTION में। Existing company is liquidated, a new company is formed more or less same or similar name. A थी, ठीक है, ए कंपनी ने क्या करा, हो सकता है जो उनकी जिस टाइम पे एस्टेब्लिश की थी ऑथराइज कैपिटल कम हो गई, या जो उनका कैपिटल स्ट्रक्चर था उसमें चेंजेस हो गए थे, या फिर कभी-कभी हो जाता है ना कि कंपनी का जो गुडविल है वो थोड़ी सी ख़राब हो जाती है, तो उस गुडविल को पार करने के लिए भी क्या करते हैं आप, नए फ्रेम में आ जाते हो। तो सेम इन्हीं कंडीशन को कॉप अप करने के लिए ये कंपनी सेम मोर और लेस सिमिलर नेम, सिमिलर शेयर होल्डर्स और सिमिलर जो मैनेजमेंट होता है उसके साथ ये क्या करती है, बन जाती है, हमने जैसे कहते हैं सुपर ए, ठीक है। तो ये क्या बन गई है, सुपर ए बन गई, पुरानी ही थी, तो ये भी, इसमें भी क्या हुआ है, लिक्विडेशन होना पड़ेगा, लिक्विडेशन करना पड़ेगा ए का।
क्लियर हुआ तीनों में डिफरेंस? AMALGAMATION में दो थी, नई बनी है, ABSORPTION में एक थी, दूसरी कंपनी को एब्जॉर्ब कर लिया अपने आप में और आइडेंटिटी रही बड़ी कंपनी की। RECONSTRUCTION में रिकंस्ट्रक्ट किया है उन्हीं शेयर होल्डर्स के साथ, उन्हीं एसेट्स के साथ और थोड़ा सा चेंज के साथ। क्लियर? तो this is the amalgamation, absorption and reconstruction. अब आगे आते हैं हम, जो भी हमारा AMALGAMATION से डील करता है that is ACCOUNTING STANDARD 14। अब यहाँ क्या हुआ है, ACCOUNTING STANDARD 14 के बाद जो हमारा AMALGAMATION, ABSORPTION या RECONSTRUCTION है, उन सब के जो डिस्टिंग, अ, डिफरेंसेस हैं वो सब खत्म करके, उनके बेसिस पर डिस्टिंक्शन खत्म करके इन्होंने कहा है कि सिर्फ दो कैटेगरीज में हम बांटते हैं, अ, जो भी हमारा AMALGAMATION, मर्जर जो भी होता है, कंपनीज, अ, एक दूसरे में मिलती हैं, तो उसको हम सिर्फ दो बेसिस पे, अ, उम, करेंगे। क्या है, एक कैटेगरी है amalgamation in the nature of merger and दूसरा amalgamation in the nature of purchase. अगर कोई companies amalgamation in the nature of merger में पाँच कंडीशंस होती हैं, इन फाइव कंडीशंस को फुलफिल करती है तो that amalgamation will be known as in the form of merger. In case इन पाँचों में से एक, दो, तीन या कोई, कोई भी एक या सारी भी फॉलो नहीं होती हैं, मीन्स हम एक से स्टार्ट करते हैं, अगर एक भी फॉलो नहीं होती है तो वो क्या बन जाएगा हमारा amalgamation in the nature of purchase. Conditions क्या हैं, पहले आते हैं first condition, all assets and liabilities are to be taken over by the purchasing company. देखो मर्जर है, मर्जर मतलब हम मर्ज हो रहे हैं, तो हमने कुछ नहीं छोड़ा, सब कुछ मर्ज कर लिया। क्लियर? तो सब कुछ मर्ज कर लिया तो ऑब्वियसली सारी एसेट्स और सारी लायबिलिटीज टेक ओवर करनी पड़ेंगी परचेजिंग कंपनी को। तो क्या है, अगर हमने ये कर लिया है तो हमारा मर्जर हुआ विद अदर फोर कंडीशंस। परचेज में सारी एसेट्स एंड लायबिलिटी may may not be taken. अब देखो यहाँ जो मैंने कंडीशन लिखी है सारी की सारी, इनमें से अगर एक भी पूरी नहीं होती है तो हमारा परचेज में आ जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि बाकी सारी हैं और ये नहीं है तो भी ये क्या है, परचेज की कैटेगरी में आ जाएगा। तो इसलिए हमने, अ, थोड़ा सा इसको डिफ्रेंशिएट करने की कोशिश की है। तो फर्स्ट कंडीशन क्लियर है, मर्जर की कंडीशन में सारे एसेट्स एंड सारी लायबिलिटीज को लेना पड़ेगा। दूसरा, purchase consideration only in the shares. दूसरी कंडीशन क्या, अगर मर्जर हो रहा है तो जो पीसी निकालेंगे, जो पीसी की पेमेंट होगी वो टोटल शेयर्स में होगी, यानी कि जो नई कंपनी है वो परचेजिंग कंपनी अपने शेयर्स देगी सेलिंग कंपनी को। Fraction, cash only for the fraction.
अब हम क्या आते हैं, फ्रैक्शन शेयर निकाल लेते हैं। सपोज करो हमें शेयर देने हैं, अम, फिफ्टीन हंड्रेड शेयर, fifteen hundred point five share आए हैं, तो अब फिफ्टीन हंड्रेड तो शेयर हमने दे दिए, लेकिन इस पॉइंट फाइव शेयर को क्या करेंगे, इसको हम कैश में कन्वर्ट कर लेंगे। क्लियर? तो ये वाला सिर्फ कैश जाएगा, अदरवाइज टोटल पेमेंट जो होनी है वो सारी, अ, शेयर्स में होगी। क्लियर? और किसी में पेमेंट नहीं होगी। PURCHASE CONSIDERATION भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको हम अगले वाले, अ, वीडियो में पढ़ेंगे। बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इसको देखेंगे आप कितनी आसानी से कर लेंगे। अब आती है इसकी PURCHASE CONSIDERATION की बात, तो ये इसकी PURCHASE CONSIDERATION, अ, किसमें हो सकती है, पीसी कैश में भी हो सकती है, शेयर भी दे सकते हैं, डिबेंचर्स भी दे सकते हैं, या एनी अदर एग्रीड मोड भी हो सकता है। किसी और मोड में अगर दोनों कंपनियां, अ, एग्री हुई हैं तो उसमें भी हम पेमेंट कर सकते हैं, एसेट्स में पे कर सकते हैं, किसी भी चीज़ में पे कर सकते हैं। तो प-, पीसी जो हो सकती है वो किसी भी फॉर्म में हो सकती है। थर्ड पॉइंट पे आते हैं, assets and liabilities taken over should be shown in the books of purchasing company at book value. Obviously हम मर्ज कर रहे हैं, जब सारी एसेट्स एंड सारी लायबिलिटीज़ को ले रहे हैं, उनको, आ, पूरी कंपनी को हमने परचेज कर लिया, तो उनकी जितनी भी एसेट्स एंड लायबिलिटीज़ हैं वो क्या होंगी, बुक वैल्यू पे शो होंगी नई परचेजिंग कंपनी में। But in case of purchase ज़रूरी नहीं है कि वो सारी बुक वैल्यू पे शो हों। Purchasing company may be shown at the value other than the book value. और ये किसकी डिस्क्रिप्शन पे, अ, डिपेंड करता है, परचेजिंग कंपनी के डिस्क्रिप्शन पे डिपेंड करता है कि वो क्या एग्रीड वैल्यू रखे है उसकी। तो तीन कंडीशन हमारी क्लियर हुई। आते हैं फोर्थ कंडीशन पे, more than 90% shareholder selling company became the shareholder of the purchasing company. जब हमें पूरी की पूरी कंपनी हमने टेक ओवर कर ली है, ठीक है, मर्जर हुआ, मर्ज हो गई है, और हम क्या कर रहे हैं, उसके एसेट्स एंड लायबिलिटीज़ को बुक वैल्यू पे शो भी कर रहे हैं। दैट मीन्स जो हमारी सेलिंग कंपनी के 90%, मोर देन 90% जो शेयर होल्डर्स हैं वो नई कंपनी के शेयर होल्डर्स हैं। क्लियर? तभी क्या हुआ, वो कंडीशन है मर्जर की। लेकिन इसमें क्या है, लेस देन 90% भी हो सकते हैं। अगर मोर देन 90% नहीं है तो लेस देन है, और इसका मतलब ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो गया है, नेचर क्या हो गया है, AMALGAMATION का परचेज हो गया है। आगे आते हैं, the business of the selling company is intended to be carried out after amalgamation. अब जो सेलिंग कंपनी का बिजनेस था वो मस्ट है कि नई कंपनी जो परचेजिंग कंपनी है उसको कैरी आउट करेगी। क्लियर भाई, 90% शेयर होल्डर भी आ गए, सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज भी बुक वैल्यू पे शो हो गए, तो अब उनका क्या करेगी, वो बिजनेस तो कैरी आउट करना ही पड़ेगा ना उसे, तो सारा बिजनेस वो कैरी आउट करेगी in the nature of merger. लेकिन इन अगर वो कैरी आउट करती है और नहीं करती, नहीं वाली सिचुएशन में क्या आ गया, ये बन गई purchase, in the nature of purchase.
क्लियर? अब पांच कंडीशंस हैं, पांचों में से अगर एक भी कंडीशन फुलफिल नहीं हो पाती है तो वो नेचर हमारा चेंज होके बन जाता है in the nature of purchase. Clear जी? अब इसमें कुछ नोट हैं, देखो हमारी जो अकाउंटिंग मेथड है, हमारे दो अकाउंटिंग मेथड हैं। अब बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, पूलिंग ऑफ इंटरेस्ट को पीसी में डाल देंगे PURCHASE CONSIDERATION में, purchase method, intrinsic value method, बहुत कंफ्यूजिंग होता है, लेकिन वो कंफ्यूजन हमें यहाँ नहीं रखना है। तो अकाउंटिंग मेथड जो है हमारा पूलिंग ऑफ इंटरेस्ट किस में यूज़ होता है, मर्जर में। मर्जर में क्या कर रहे हैं हम, उनका सबका सारा का सारा इंटरेस्ट पूल कर रहे हैं नई कंपनी में, तो अकाउंटिंग मेथड हो गया pooling. Be careful, this is accounting method. PURCHASE CONSIDERATION अलग है, उसके चार मेथड हम नई वीडियो में पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। दिस इज अकाउंटिंग मेथड है पूलिंग ऑफ इंटरेस्ट। इसमें हमें देखना है कि नई कंपनी में हमें एंट्रीज कैसे करनी है, एसेट्स लायबिलिटी जो हमने टेक ओवर किया है उनको किस तरह से डील करना है, that is pooling of interest method. और अगर नेचर uh, हमारा AMALGAMATION परचेज के नेचर में है, then we will use the purchase method. Simple नाम से ही है, परचेज, नेचर ऑफ परचेज है तो परचेज मेथड, और अगर मर्जर है तो पूलिंग ऑफ इंटरेस्ट मेथड। ये हम दोनों मेथड डिटेल में पढ़ेंगे जर्नल एंट्रीज वाले में, जब हम ओपनिंग एंट्रीज करेंगे in the books of purchasing company. Second, in case of merger identity of reserve is maintained and they are merged into the reserve of purchasing company. बिल्कुल होना चाहिए, जब हमने सारी एसेट्स ले ली, सारी लाइबिलिटीज ले ली, सारे शेयर होल्डर्स हैं हमारे पास, हम बिजनेस भी कंटिन्यू कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली जो रिजर्व है वो कहाँ जाएंगे भाई, उनको नई कंपनी परचेजिंग कंपनी के रिजर्व्स में भी ऐड करके चलना पड़ेगा, बिल्कुल चलना पड़ेगा। Clear? But in case of amalgamation in the nature of purchase, अगर परचेज का है उसमें सिर्फ स्टेट्यूटरी रिजर्व्स जो हमारे स्टेट्यूट्स में है रिजर्व्स, खाली वही रिजर्व हमारे क्या होंगे, कंटिन्यू होंगे। ज़रूरी नहीं है बाकी रिजर्व कंटिन्यू हों, ठीक है, लेकिन ये ज़रूर कंटिन्यू होंगे हमारे, जितने भी साल के लिए वो कुछ पीरियड है उतने के लिए करना है या उससे ज़्यादा के लिए करना है, that depend on the problem क्या गिवन है हमें क्वेश्चन में, बट स्टेट्यूटरी रिजर्व्स को हमें क्या करना है, कंटिन्यू करना है। क्लियर? तो ये तो था हमारा बेसिक AMALGAMATION, ABSORPTION, RECONSTRUCTION क्या है, क्यों हो रहा है, ठीक है। अब इससे आगे जो वीडियो है हमारी नई वीडियो, उसमें हमारा PURCHASE CONSIDERATION है। PURCHASE CONSIDERATION के कौन-कौन से मेथड्स हैं, कैसे लेंगे, बहुत ही सिंपल वे में वीडियो देखोगे तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, बिल्कुल कंफ्यूजन कहीं से कहीं तक नहीं रहेगा, ठीक है। अब एक और रिक्वेस्ट है, नोट्स ज़रूर साथ में बनाते चलिए ताकि आपको बार-बार वीडियो पे डिपेंड ना करना पड़े। रजिस्टर लीजिए, नोट्स बना के चलिए सीक्वेंस में, और आगे आने वाले जैसे हम न्यूमेरिकल भी सॉल्व करेंगे तो उसी वे में आप न्यूमेरिकल भी सॉल्व करिएगा। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, पीसी पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी प्रॉब्लम है, क्वेरीज है, डाउट है, please feel free to comment your doubts. Channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें न्यू अपडेट्स के लिए। All the best, thank you, have a nice day, will see you in the next video.